वंदितु सव्व सिद्धे ध्रुवमचलमणोमङ्गदिं पत्ते वोच्छामि समय पाहुड़ मिणमो सुद केवली भणिदम। Samay Saar कल Gatha 45, 46, 47, 48 ये चार गाथाएं पढ़ी थी और ये कहा गया था कि अध्यवसान आदि भाव ये व्यवहार से जीव के कहे जाते हैं, लेकिन निश्चय से नहीं। उदाहरण क्या दिया था कि जैसे राजा के बल समुदाय को ही कहा जाता है कि ये राजा निकल रहा है, है ना, आदेश, बल समुदाय से आदेशो। ऐसे ही जबकि वास्तव में उसमें राजा तो एक ही है। इसी तरह अध्यवसान आदि को ये कहना कि ये जीव के हैं, ऐसा व्यवहार है, वास्तव में तो निश्चय से तो जीव तो एक ही है, है ना। ये इसमें उदाहरण आया था। और जो छियालीसवीं Gatha की टीका पे थोड़ा सा अपन ने कल विमर्श किया था, आचार्य ने कहा था कि ये व्यवहार से अध्यवसान आदि को जीव का कहा गया है, है ना। और जिन वरेंद्रों ने, मतलब भगवान ने ही ऐसा वर्णन किया है, क्योंकि निश्चय और व्यवहार दोनों सम्यक ज्ञान है ना, और सम्यक ज्ञान का ऐसा स्वरूप बताने वाले भी भगवान ही है। यानी कर्म, राग, द्वेष इन सहित जीव को देखना ये भी एक दृष्टि है, व्यवहार न है, लेकिन ये ऐसा झूठा नहीं है, क्योंकि यदि इसको सर्वथा झूठा मान लेंगे तो दो दिक्कतें आचार्य ने बताई थी कि दो परेशानियां खड़ी होंगी। पहली तो क्या कि जीव दया की बात खत्म हो जाएगी, फिर तो किसी को भी मार दो तो कहोगे कि आत्मा तो मरता ही नहीं है, आत्मा तो हमें ना। और दूसरा, यदि सर्वथा राग और जीव अलग अलग हो जाएंगे तो संसार की सिद्धि नहीं होगी, संसार की सिद्धि नहीं होगी तो मोक्ष की सिद्धि नहीं होगी, है ना।
तो सारा मुक्ति मार्ग ही समाप्त हो जाएगा, है ना? तो आचार्य ने कहीं भी ऐसी गुंजाइश नहीं छोड़ी कि कोई भी जीव Samaysar पढ़ के स्वच्छंद हो सके, गलत अर्थ ग्रहण कर सके, पापाचार में चला जाए, है ना। उन्होंने स्वयं इतनी सावधानी रखी है Kund Kund स्वामी ने। ये छियालीसवीं Gatha में वो खुद कह रहे हैं कि ये व्यवहार ने भी भगवान के द्वारा कहा हुआ है, भगवान ने भी जीव को अध्यवसान आदि वाला कहा है। वो बात अलग है कि वो व्यवहार है, लेकिन व्यवहार मतलब ये नहीं कि किसी सड़क छाप व्यक्ति की बात है, ये कोई अखबार पत्र पत्रिकाओं की बात है, है ना, ये कोई TV, internet, WhatsApp, social media, Twitter आदि की बात है। ये किसने कहा है? ये भी भगवान ने कहा है। तो ऐसा कह के बार बार आचार्य जीव को निश्चयाभासी होने से बचा लेते हैं, उसे एकांती होने से बचा लेते हैं, है ना। हालांकि व्यवहार को वह महत्व नहीं देना चाहते। Samaysar में जहां जहां भी व्यवहार की बात आई है, दो रूपों में आई है। या तो उसकी निषेध परक आई है कि ये सब व्यवहार है, ऐसा है नहीं, या दूसरा व्यवहार को की जहां जहां बात आई है तो वहां निश्चयावलंबी ना हो पाए जी, स्वच्छंद ना हो पाए। स्वच्छंद मतलब स्वतंत्रता का दुरुपयोग, उसे कहते हैं स्वच्छंद, है ना। कि जब आत्मा रस, रूप, रस, रंग से रहित है, कर्म आदि से रहित है, तो कुछ भी खाओ पियो, फिर पूजा की क्या जरूरत, तीर्थ यात्रा की क्या जरूरत, संयम की क्या जरूरत, सदाचार की क्या जरूरत। तो वह स्वतंत्रता को जो दुरुपयोग है, फिर कुछ भी करने लगो, यद्वा तद्वा प्रवृत्ति करने लगो, तो वो कहलाती है स्वच्छंदता, है ना, स्वेच्छाचारिता। तो व्यवहार या तो Samaysar में निषेध रूप में आया है, निषिद्ध रूप में, किस रूप में कि उसका निषेध करते हैं आचार्य, या फिर कभी कभार उसकी स्थापना जीव की स्वेच्छाचारिता से बचाने के लिए करते हैं अथवा एकांत से बचाने के लिए उसके महत्व को बताते हैं। समझ में आए ना? यानी Samaysar में व्यवहार की बात तो बहुत है, व्यवहार की चर्चा तो बहुत है, लेकिन आचार्य का उद्देश्य व्यवहार बताना नहीं है। आचार्य का उद्देश्य तो क्या था? मैं एक शुद्ध आत्मा दिखाऊंगा, निज वैभव से दिखाऊंगा। लेकिन उसके बीच में व्यवहार की निषेध के रूप में बात आती है। भाई रामायण में आएगी यदि चर्चा तो राम के साथ किसकी आएगी? और लोगों की भी आएगी, लेकिन उसका नाम रामायण है। समझ में आया? आप पद्म पुराण पढ़ना अच्छा, पद्म पुराण में, आधे पद्म पुराण में तो आपको ऐसा लगेगा कि ये रावण का चरित्र है कि राम का चरित्र है, इसमें रावण की महानता है कि राम की महानता है। आधे से पद्म पुराण ऐसा निकल जाता है कि आप रावण की जगह राम भी पढ़ो ना तो आपको कहीं ऐसा नहीं लगेगा कि कुछ हम गलत पढ़ रहे हैं। इतना प्रतापवंत, इतना महान व्यक्ति दिखाया है रावण। समझ आए?
लेकिन वो रावण चरित्र नहीं है। कौन सा चरित्र है? रामचरित है, पद्म पुराण है वो, है ना। तो फिर बाद में फिर दुर्दशा हुई रावण की, फिर वो भी दिखाई। तो कहने का आशय ये है कि रामायण जब भी आएगी, राम का चरित्र दिखाया जाएगा तो निषेध परक में रावण की भी बात आएगी। लेकिन वो चरित्र किसका है? वो रावण का नहीं है, वो राम का आख्यान है। तो Samaysar में व्यवहार की बात तो आई है, लेकिन किस रूप में? निषेध रूप में, कि व्यवहार जो कह रहा है ऐसा है नहीं, ऐसा वास्तव में नहीं है। एक तो इस रूप में, या फिर एकांत व स्वेच्छारी स्वेच्छाचारी व्यक्ति ना हो जाए, इसलिए व्यवहार की उस रूप में महत्व के रूप में बात आई है, है ना। लेकिन यहाँ Samaysar में मुख्यता तो शुद्ध नय की है। किसकी मुख्यता है? शुद्ध नय की। अब यही होता है। अब मान लीजिए कोई इन्हीं गाथाओं को निकाल निकाल के बता देगा तो कौन कहता है Samaysar में निश्चय की बात है, कौन कहता है निश्चय की बात है? कुछ समझ में आ रहा है? तो यदि ऐसा व्याख्यान किया जाए तो उसकी पोषक गाथाएं मिल जाएंगी। देखो ये कह रहे हैं कि देखो व्यवहार को भी भगवान ने कहा है, ऐसी ऐसी निकाल के निकाल दो, पब्लिक को गुमराह कर दो। लेकिन ये आचार्य ही बता रहे हैं, वही आचार्य जो प्रतिज्ञा लेकर आ रहे हैं कि मैं एकत्व भक्त आत्मा को दिखाऊंगा। इसलिए शुरुआत में जब पांचवी Gatha की व्याख्या मैं कर रहा था तो उस समय मैंने एक बात कही थी। वो बात इसी तरह की विकृतियों से निजात पाने के लिए थी। क्या? कि Samaysar का कोई भी अधिकार, कोई भी प्रकरण, कोई भी Gatha पढ़ी जाए, आचार्य की उस प्रतिज्ञा को नहीं भूलना चाहिए कि आचार्य ने जो प्रतिज्ञा की है कि मैं एकत्व विभक्त आत्मा को दिखाऊंगा, ये मेरे Samaysar लिखने का विजन है। तो वो प्रतिज्ञा यदि हमारे माथे से एक पल के लिए भी बाहर हो गई तो Samaysar में अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। अब वो प्रतिज्ञा आप हटा दो और इन गाथाओं को लेके बैठ जाओ तो Samaysar की सुंदरता खत्म हो जाएगी। तो आचार्य का उद्देश्य एक है, मैं आत्मा दिखाऊंगा, बस ये उनका उद्देश्य है। उसके बीच में जो जो भी आएंगे वो सब उसके अंतर्गत उपक्रम है, लेकिन वो जो आचार्य ने प्रतिज्ञा ली थी उसे हमेशा शिरोधार्य रखना चाहिए। हर Gatha, हर प्रकरण पढ़ते समय उसे नहीं भूलना चाहिए। और वो नहीं भूलेंगे तो हमेशा हम Samaysar को उसी रूप में ग्रहण कर पाएंगे जिस रूप में आचार्य ने वो लिखा है। और वो भूल जाएंगे तो ऐसी विकृतियां हो जाएंगी। समझ में आया? बड़ी बड़ी सभा में बोला जाता है, देखो व्यवहार ही तो है, Samaysar में भी व्यवहार ही तो है। अब Samaysar में भी व्यवहार होगा तो फिर समझ में नहीं आता निश्चय कहाँ होगा, <laughs> है ना।
इसलिए निषेध रूप में व्यवहार किस रूप में, या तो निषेध के रूप में आया है या एकांत व स्वेच्छाचारिता से बचाने के लिए व्यवहार का निरूपण आया है। मुख्य रूप से व्यवहार को बताना आचार्य का उद्देश्य नहीं है, है ना। ठीक है, <clears throat> चलिए इस तरह से ये हुई। अब हम Gatha उनचास पढ़ते हैं। ये प्रश्न ये है कि जब यद्यवसान आदि सब जीव के भाव हैं, ये अजीब पुद्गल के भाव हैं, तो फिर जरा जीव का क्या लक्षण है, जीव की क्या पहचान है, ये भी जरा बता दीजिए। ठीक है, तो लो उसके जवाब में आचार्य ने Gatha उनचास लिखी। अरस मरूवमगंधम
अरसमरूपं गन्धम्
औवत्तम चेदणा गुणमसद्दम
चेतनागुणमसर्गम्
जाणयलिंग गहणम
ज्ञानलिङ्गग्रहणम्
जीवमणिदिट्ठ संठाणम।
जीवमणितिष्ठसन्धानम्।
मिलके बोले, अरस मरूवमगंधम अवत्तम चेदणा गुणमसदम जाणे अलिंग गहणम जीवमणिदिट्ठ संठाणम। ये Gatha आपको याद करनी है, होमवर्क है, कल जब आप आए तो याद करके आए। <laughs> इसलिए पढ़ के बहुत तसल्ली से देख लो, कहीं अटके ना।
ये रोज एक Gatha का होमवर्क दे दो फिर सारी याद हो जाएगी।
तो ना भी दे तो समझ लो आप कि दिया है, यदि याद करना है तो। देखो ये Gatha इसलिए मैं कह रहा हूं, आप इस Gatha को Kund Kund स्वामी की प्रतिनिधि Gatha कह सकते हैं, क्योंकि ये Gatha उनके Samaysar में भी है, ये तो पढ़ ही रहे उनचासवीं Gatha, प्रवचन सार में भी है, प्रवचन सार में एक सौ बहत्तरवीं Gatha है, नियम सार में छियालीसवीं Gatha है, भाव पाहुड़ में चौसठवीं Gatha है, पंचास्तिकाय में एक सौ सत्ताईसवीं Gatha है। तो इन पांच चार परमागमों में तो है ही, और अष्टपाहुड़ वो चूंकि एक नहीं है, पुस्तकाकार एक जरूर है, लेकिन वो आठ अलग अलग हैं, तो उसमें भाव पाहुड़ में है, भाव पाहुड़ में चौसठवीं Gatha है। तो पांच और जगह भी है, जो द्रव्य संग्रह है ना, द्रव्य संग्रह, लघु द्रव्य संग्रह, बृहद द्रव्य संग्रह नहीं, बृहद द्रव्य संग्रह में तो अट्ठावन गाथा, उसके पहले आचार्य ने 26 गाथाओं में लघु द्रव्य संग्रह लिखा था। तो उसमें पांचवी गाथा है ये, अरस मरूबम गंधम अद्भुतम चेदना गुण मसद्दम। और धवला के भाग तीन, धवला का जो भाग तीन है, सोलह भाग है ना धवला के, तो भाग तीन के दूसरे पेज पे ही है गाथा। बिल्कुल शुरुआत जब होती है तो भाग तीन में संख्या प्ररूपणा है वो। तत्वार्थ सूत्र में पढ़ा था ना तीर्घरान में, संख्या क्षेत्र स्पर्शन कालांतर भावाल्प बहुत्व, तो जो संख्या प्ररूपणा आचार्य लिखते हैं वहां द्रव्य प्रमाण अनुगम ऐसा उसका नाम है। तो बिल्कुल शुरुआत में, और वहां गुणस्थानों की अपेक्षा वो जीव का कथन करते हैं, किस गुणस्थान में कितने जीव हैं, कैसा क्या है, तो वो तो बाद में बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आचार्य ने जीव का लक्षण बताया कि जीव का लक्षण क्या है। तो वहां आचार्य ने Kund Kund आचार्य की इस गाथा का रेफरेंस दिया कि अरसमरूपम गंधम अव्वत्तम चेदनागुण मसद्दम जान अलिंग गहणम जीवम अड़दिष्ठ संठाणम। वहां भी ये बात ली है, ठीक है ना। और और भी होगी अन्य जगह, इतनी जगह तो मुझे ही पता है, परमागमों में, धवला में, बृहद्रव्य संग्रह में, और कहाँ है, और मेरे मुझे तो अभी पढ़ने में नहीं आई, और आएगी तो बताऊंगा मैं, है ना। तो ये अलग अलग जगह का, हालांकि थोड़ा सा अर्थ में भी फर्क है अलग अलग जगह पे। जैसे अमृतचंद स्वामी ने तीन गाथा ग्रंथों की टीका लिखी, प्रवचन सार की, Samaysar की और पंचास्तिकाय की। तो तीनों जगह ये गाथा है। तो प्रवचन सार की और Samaysar की गाथा के अर्थ में ही थोड़ा फर्क है। फर्क मतलब ऐसा नहीं कि कोई है जीव की बात है, जीव का ही स्वरूप, लेकिन थोड़ा सा फर्क आ जाता है, है ना। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं इस गाथा को। पढ़ तो लिया है, अब अर्थ देखते हैं। देखो, शुरुआत आचार्य ने नास्ति से की। सबसे पहला शब्द लिखा जीवम, जीव है कैसा, अरस, अरसम। अरसम मतलब सीधा साधा अर्थ है रस से रहित, ठीक है। रस यानी खट्टा, मीठा, कड़वा, कषायला, तीखा, जो हमारी रसना इंद्री का विषय है वो कहलाता है रस। यानी आत्मा कैसा है, अरस। नीरस नहीं लिखा, क्या लिखा है, अरस। नीरस और अरस में क्या फर्क है?
नीरस और रस में क्या फर्क है, है ना? नीरस शब्द का इस्तेमाल तो मतलब समझ लो रूखे के अर्थ में भी होता है, कोई मजा नहीं है, ये नहीं है। नीरस शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, किस शब्द का इस्तेमाल किया? अरस, रस से रहित, है ना। रस तो है उसमें, लेकिन कौन सा रस है? चेतना का रस है, समता रस है, है ना, रूखा सूखा नहीं है, है ना। अरस, अरसम, फिर लिखा अरूवम, अरूवम यानी रूप से रहित, ठीक है। तीसरा लिखा अगंधम, अगंधम यानी गंध से रहित। रूप में क्या क्या आता है? रूप, है ना। रूप कौन से गुण की पर्याय है? पुद्गल की तो पर्याय है, लेकिन रूप गुण की कौन कौन सी पर्याय है? काला वर्ण, काला, पीला, नीला, लाल, सफेद, है ना, ये है। तो क्या अर्थ हुआ? ना आत्मा काला है, ना नीला है, ना पीला है, ना लाल है, ना सफेद है। अब लाल पीला तो कौन मानता है? आमतौर पे लोग गोरा काला यही मानते हैं, तो वो सब उसमें शामिल जानना, ठीक है। तो अरसम, अरूबम और अगंधम, वो आ जुड़ा हुआ है सब में, ठीक है। और अवत्तम, अव्यक्त है। अव्यक्त है यानी यदि अब अव्यक्त के दो अर्थ हैं, एक जयसेनाचार्य वाला अर्थ, एक अमृतचंदाचार्य वाला अर्थ, है ना। और उन्हीं में एक सबसे सामान्य अर्थ तो यह है कि पुद्गल में के चार गुण हैं, स्पर्श, रस, गंध, वर्ण। तो अरस में रस से रहित आ गया, अरूबम में रूप से रहित आ गया, है ना, वर्ण से रहित, और अगंधम में गंध से रहित आ गया। तो चौथा गुण कौन सा बचा पुद्गल का? स्पर्श। तो अव्यक्त यानी स्पर्श से रहित। अव्यक्त का अर्थ क्या हो गया? स्पर्श से रहित, ठीक है। समझ में आई बात की नहीं? एक तो अव्यक्त का अर्थ ये हो गया सिंपल, बिल्कुल स्पर्श से रहित। दूसरा अर्थ अमृतचंद स्वामी ने ऐसा अर्थ किया है कि स्पर्श, स्पर्श से रहित तो ले लिया उन्होंने, ए, मतलब ए, अपने अंडरस्टूड ले लिया, मतलब तीन का ले लिया, तो इस चौथा तो उन्होंने अपने आप मान लो, बोले इसको अलग से नहीं भी लिखा है तो इसे आप इसमें शामिल कर लो। जैसे चौदहवीं पंद्रहवीं Gatha में था ना, पहले चौदहवीं Gatha में तो आत्मा के पांच विशेषण लिए थे, जो पस्सदि अप्पाणम, और आगे की में तीन लिए थे, लेकिन आचार्य कहते वो दो पीछे की Gatha से उठा लो। ऐसे ही रूप से रहित, रस से रहित, है ना, गंध से रहित, तो स्पर्श से रहित आप अपने आप उसमें लागू कर लो।
और यदि उसमें स्पर्श से रहित अलग से लागू कर लिया, इसका मतलब अव्यक्त का अर्थ फिर कुछ अलग होगा, स्पर्श से रहित नहीं होगा। तो वो क्या अर्थ है कि व्यक्त नहीं है। व्यक्त नहीं है मतलब तो व्यक्त में दो तरह की चीजें हैं। पिछली गाथाओं में भी बात आई थी, एक आया था भावक और एक आथा आया था गेय। भावक भाव, गेय भाव। भावक भाव के संबंध का निषेध किया था और गेय ज्ञायक संकर दोष का निषेध किया था। ठीक है, तो गेय कौन है दुनिया में? तो ये धर्म द्रव्य, अधर्म द्रव्य, आकाश द्रव्य, काल द्रव्य, अन्य जीव द्रव्य, ये सब कौन है हमारे लिए? गेय। तो ये क्या हो गए? व्यक्त। ये क्या हो गए? व्यक्त। ठीक है ना, जाहिर है ये सब। और दूसरे हो गए भावक भाव, मोह राग द्वेष, ये क्या हो गए? तो मोह राग द्वेष क्रोध मान माया लोभ, है ना, धर्म द्रव्य अधर्म द्रव्य आकाश काल, ठीक है, पुद्गल भी ले लो, ये सब हो गए व्यक्त। आत्मा इनसे रहित है, इसका नाम क्या है? अव्यक्त। ठीक है, तो ये तो सब है नास्ति से। अभी तक कितने विशेषण आए ये चारों? नास्ति से। और स्पर्श जोड़ दिया जाए तो कितने हो गए? पांच। ये तो आए नास्ति से। अब अगला आया है अस्ति से, विधेयात्मक। चेदना गुणम, कैसा है अजीब? चेतना गुण वाला है। अब चेतना गुण वाला कहें, उपयोग मैं कहें, एक ही बात है। पहले उपयोग की बात आई थी ना, है ना, चौबीसवीं Gatha में कि भगवान है सबर्णुणाण दिठो, सर्वज्ञ के ज्ञान में दिखा है। जीवो उपभोग लक्षणों नित्यम, कि जीव नित्य ही उपयोग लक्षण वाला दिखा है। तो उपयोग में दो ही आते हैं, ज्ञान और दर्शन। तो ज्ञान और दर्शन इन दोनों को मिला के कहते हैं चेतना। जब भी चेतना कहा जाए तो उसमें दो शामिल हैं, कौन कौन से? ज्ञान और दर्शन। जानना और देखना, उसका नाम चेतना। ठीक है, क्या जानना क्या देखना? कुछ नहीं, मात्र जानना और मात्र देखना, केवल ज्ञान केवल दर्शन, इन दोनों को मिला कर कहते हैं चेतना। ठीक है, तो चेतना गुण वाला है, ये गुण है आत्मा का। और अगला है फिर असद्दम। असद्दम मतलब अशब्दम, अशब्दम मतलब शब्द से रहित। शब्द पर्याय है, चार स्पर्श रस गंध वर्ण, ये तो पुद्गल के गुण है, शब्द पर्याय है। तो अशब्दम मतलब शब्द से रहित। ठीक है, फिर क्या लिखा? जीवम अणिदिष्ठ संठाणम।
किसी भी संस्थान, संस्थान से अनिर्दिष्ट संस्थान मतलब किसी आकार से वह दिखाई नहीं देता, यानी कोई आकार वाला वह नहीं है आत्मा। संस्थान वैसे कर्म की दृष्टि से देखा हो जाए तो छह प्रकार के संस्थान आपने सुने होंगे, है ना। समचतुर्थ संस्थान, न्योग्र परिमंडल संस्थान, कुब्जक संस्थान, बामन संस्थान, है, हुंडक संस्थान, ये सुने कि नहीं? तो ये संस्थान मतलब शरीर का जो ये आकार होता है ना, इसी को कहते हैं संस्थान। तो ये नाम कर्म की प्रकृतियां हैं, नाम कर्म की तिरानवे औलादें हैं ना, तो नाम कर्म की तिरानवे प्रकृतियों में ये है संस्थान। संस्थान मतलब ये स्वस्थ शरीर का आकार, ये कहलाता है संस्थान। तो जैसे शास्त्रीय भाषा में कहें, कोई एंड वेंड टेढ़ा मेढ़ा सा आदमी दिखाना तो क्या कैसा संस्थान है इसका। कुब्जक संस्थान नहीं होता किसी का कुबड़ निकला रहता है। बामन संस्थान मतलब ठिगना, है ना। हुंडक संस्थान वही वही। और वो न्योग्र परिमंडल संस्थान एक होता है ए, स्वाति क्या है, मतलब ऊपर से तो पतला होता है, नीचे से मोटा होता है। एक होता है ऊपर से मोटा नीचे से पतला। समचतुर्थ संस्थान में मतलब दोनों भाग बराबर बराबर, जैसे हमारे आपके होते ना, ऐसे बीच में से लाइन खींच दो तो ये भी बराबर और ये भी बराबर, ऐसे किसी के ऐसे सब। तो ये जो शरीर का आकार है यही कहलाते संस्थान। एक संहनन होता है, संहनन वो शरीर की ताकत, हड्डियों की ताकत से उसका अर्थ होता है। तो संस्थान तो कहते जीव के नाम पे दुनिया में क्या देखा जाता है? शरीर देखा जाता है, शरीर का आकार देखा जाता है। अपन प्रभावित किससे होते हैं? किसी की पर्सनैलिटी, बढ़िया पर्सनैलिटी, साहब साढ़े छह फुट का आदमी, यह चमकता हुआ चेहरा। तो आचार्य कहते हैं आत्मा संस्थान से रहित है, है ना, किसी भी आकार वाला वह नहीं है, आकार है ना उसमें नहीं। तो अनिर्दिष्ट संस्थान का सीधा अर्थ क्या हो गया? वह संस्थान से रहित है, ठीक है, है ना। अमृतचंद आचार्य ने तो और विशेष उसमें फैक्ट डाले हैं <laughs> अनिर्दिष्ट संस्थान का अर्थ करने में, लेकिन अभी आप मोटे तौर पे क्या ले ले, अनिर्दिष्ट संस्थान यानी संस्थान से रहित है, किसी भी प्रकार के आकार से आत्मा रहित है। क्योंकि आकार तो किसका है? मनुष्य, त्र्यंच, कीड़े मकोड़े। क्योंकि व्यवहार से तो जीव कैसा है, व्यवहार से लिखा है कि व्यवहार से जीव स्वदेह प्रमाण है, यानी जिस देह में आत्मा है उस आकार वाला है।
कौन से नए से? व्यवहार से। अब वो चींटी के शरीर में गया तो चींटी के आकार का हो गया, हाथी के शरीर में गया तो हाथी के आकार का हो गया, है ना? इस मनुष्य के शरीर में आया तो मनुष्य के आकार का हो गया। तो कहते हैं ये जो आकार लोक में दिखाई देता है और व्यवहार से वो कहा भी जाता है, ठीक है ना? तो उसका निषेध करते हुए आचार्य कह रहे हैं कि हकीकत में ये आकार जीव का नहीं है, क्योंकि ये आकार यदि जीव का हो तो फिर वो खत्म नहीं होगा। आचार्य की ये थीम है कि जो वस्तु का स्वभाव है वो कभी नष्ट नहीं होता। यदि जैसे मनुष्य आकार ये आत्मा का है इस समय, यदि ये आकार उसका असल आकार हो तो कभी नष्ट नहीं होगा, और यदि नष्ट हो जाता है इसका मतलब वह उसका सही आकार नहीं है। तो सही आकार क्या है? तो उसे निषेध परक बताया कि जो ये आकार दिखाई दे रहा है, संस्थान दिखाई दे रहा है, बस ये नहीं है। अरे तो कुछ तो आकार होगा। तो कहते आत्मा को इस वो ही तो कह रहे कि अनिर्दिष्ट संस्थान वह किसी आकार वाला नहीं है। समझ में आया? तो फिर निश्चय से कैसा है? तो निश्चय से या तो आप कह लें अनिर्दिष्ट संस्थान, या दूसरा शब्द आया है असंख्य प्रदेशमयी। कैसा आया है? असंख्यात प्रदेशमयी, यही उसका आकार है। और पंद्रहवीं Gatha में तो आया था अपदेश, अप्रदेश। अप्रदेश मतलब प्रदेश भेद से रहित, है ना। तो फिर एक और विशेषण अलिंग ग्रहणम, ये बहुत जबरदस्त विशेषण है। ये जबरदस्त विशेषण ऐसा है कि यहां इस Gatha में तो इसका बिल्कुल सामान्य अर्थ किया है, लेकिन जहां प्रवचन सार में ये Gatha आती है, एक सौ बहत्तरवें नंबर की Gatha, मैंने बताया था कभी कि प्रवचन सार में तीन महाअधिकार हैं, ज्ञान तत्व प्रज्ञापन, ज्ञेय तत्व प्रज्ञापन और चरणानी सूचक सूचक चूलिका। तो उसमें दूसरा जो है ज्ञेय तत्व प्रज्ञापन, उसमें तीन अधिकार है। एक अधिकार है द्रव्य सामान्य अधिकार, दूसरा अधिकार है द्रव्य विशेष अधिकार, और फिर तीसरा अधिकार है ज्ञान ज्ञेय विभाग अधिकार। उस ज्ञान ज्ञेय विभाग अधिकार में ये Gatha आई है, यानी आचार्य ने वहां सारी दुनिया को दो भागों में बांटा है। कितने भागों में? दो भागों में, एक तरफ ज्ञेय और एक तरफ ज्ञान। जैसे अभी तीन चार पांच दिन पहले बात आई थी ना, एक आत्मा और बाकी सब अनात्मा आया था। तो वहां की भाषा में कहें तो एक तरफ में ज्ञान और सारी दुनिया मेरे लिए ज्ञेय। पहले जो बात आई थी, मान लीजिए मैं तो आत्मा हूं, मेरे लिए मोबाइल क्या है? अनात्मा। ये घर मकान क्या है? अनात्मा। आप क्या है? अनात्मा।
वहां कहें तो मैं ज्ञान हूं, तो आप सब क्या है? ज्ञेय। ठीक है, तो वहां ज्ञान ज्ञेय विभाग अधिकार में आचार्य देव, वहां आध्यात्मिक प्रकरण है, आचार्य जीव के ज्ञान की और ज्ञेय की भिन्नता बताते हैं और वहां फिर जीव का स्वरूप बताते हैं कि जीव कैसा है। तो वहां फिर ये Gatha उन्होंने लिखी। और वहां जब अलिंग ग्रहण शब्द का अर्थ करते हैं तो उन्होंने उसके 21 अर्थ किए, इस मतलब सामान्य अर्थ के बाद 20 अर्थ किए। अलिंग ग्रहण के 20 बोल बहुत प्रसिद्ध हैं, गुरुदेव के स्पेशल अलग से प्रवचन प्रकाशित हैं उसमें। अलिंग ग्रहण बहुत लोकप्रिय, अलिंग ग्रहण के 20 बोल, अलिंग ग्रहण के 20 बोल, बहुत सूक्ष्म है। ठीक है, तो यहां अलिंग ग्रहण का अर्थ क्या है? लिंग, लिंग यानी होता है पहचान। लिंग का अर्थ क्या होता है? पहचान, किसी भी वस्तु की पहचान। और लिंग से ग्रहण यानी किसी वस्तु की पहचान से उसे जानना, इसका नाम क्या है? लिंग ग्रहण। और आत्मा ऐसी किसी पहचान से जानने में नहीं आता। क्या मतलब है? घबराना मत अभी, अभी तो कहा था चेतना गुण लक्षण वाला है और अब कह रहे हैं पहचान में नहीं आता। तो देखो, इसका थोड़ा सा हमें न्याय की भूमि में इसको समझना पड़ेगा। दो प्रकार के प्रमाण होते हैं, कौन कौन से? एक प्रत्यक्ष प्रमाण और एक परोक्ष प्रमाण। परोक्ष प्रमाण के पांच भेद हैं, स्मृति, प्रत्यभिज्ञान, तर्क, अनुमान और आगम। तो अनुमान किसका नाम है? अनुमान किसे कहते हैं? अनुमान, अनुमान की परिभाषा शास्त्र में आती है, साधनात् साध्य विज्ञानम अनुमानम। साधन से साध्य का ज्ञान होना उसका नाम अनुमान है। यानी हम रास्ते में जा रहे थे तो वैसे तो चले जा रहे थे, कुछ नहीं था, सूखा था, लेकिन पचास एक किलोमीटर आगे जाके देखा हमने कि सड़क गीली थी, खेत में पानी भरा हुआ था, गड्ढे भरे हुए थे, पेड़ों से पानी गिर रहा था बूंद बूंद, और वहां से जो गाड़ियां आ रही थी वो गीली थी। तो हमने क्या अंदाजा कर लिया कि यहां बारिश हुई है। कच्चा था कि पक्का? पक्का था। लेकिन कैसे जाना आपने? बारिश होती हुई तो नहीं देखी। बोले हेतु होती हुई तो नहीं देखी, लेकिन ये पहचान तो देखी ना। अनुमान यही कहलाता है लिंग, पहचान। इसी को कहते हैं साधन। इसी को क्या कहते हैं? साधन। तो साधन से साध्य का ज्ञान होना, उस ज्ञान का नाम क्या है? अनुमान। ठीक है, तो अभी नहीं बारिश होते ही नहीं देखी, लेकिन हमने साधन से जान लिया। धुआं दिख रहा था तो धुआं रूपी साधन से अथवा लिंग से हमने जान लिया कि उस पर्वत पर आग लगी हुई है। ठीक है, तो इसको कहते हैं साधनात् साध्य विज्ञानम अनुमानम। साधन से साध्य का ज्ञान होना ही अनुमान है, उसी का नाम लिंग है। तो कहते हैं आत्मा अलिंग ग्रहण है, यानी आत्मा अनुमान का विषय नहीं है।
अनुमान ज्ञान का विषय नहीं है। अनुमान से हम अभ्यास अवस्था में जान तो लेते हैं, लेकिन हकीकत में आत्मा स्वानुभव प्रत्यक्ष है। कैसा है? आत्मा स्वानुभव से जानने में आता है। कैसे जानने में आता है? उसमें आया था कलश में कि आत्म अनुभव के द्वारा ही जाना जा सकता है ऐसा आत्मा। तो अमृतचंद स्वामी तो लिखते स्वानुभूत्या चकासते। तो अलिंग ग्रहण का अर्थ यह है कि वह आत्मा प्रत्यक्ष ज्ञान का विषय है, किसी चिन्ह से यानी अनुमान से वह प्रत्यक्ष नहीं हो सकता, अनुमान से उसका अनुभव नहीं किया जा सकता, आत्मा स्वानुभव प्रत्यक्ष है। कैसा है? वह स्वानुभव प्रत्यक्ष है। नास्ति से कहा जाए तो अलिंग ग्रहण है, यानी अनुमान से नहीं जाना जा सकता, और उसे विधेयात्मक तरीके से कहा जाए तो क्या कहा जाएगा? वह स्वानुभव से जानने में आता है। वह प्रत्यक्ष ज्ञान का विषय है, प्रत्यक्ष उसका अनुभव होता है, क्योंकि आत्मा का आनंद जो होता है वह प्रत्यक्ष होता है। ठीक है ना? स्वानुभव प्रत्यक्ष उसे कहते हैं, वेदन प्रत्यक्ष कहते हैं। तो कहते उसका आनंद तो प्रत्यक्ष ही होता है, उसका आनंद अनुमान से नहीं किया जा सकता। इसलिए उसको किस शब्द में कहा आचार्य ने? अलिंग ग्रहणम। वह लिंग के द्वारा, किसी पहचान के द्वारा उसका ग्रहण नहीं होता। अनुमान से समझा तो समझ तो सक, समझते मतलब अभ्यास की दशा में हम अनुमान से समझ तो सकते हैं, अनुमान के द्वारा उसे बता तो सकते हैं, ठीक है, अनुमान के द्वारा उसका है ना एक सामान्य ज्ञान तो कराया जा सकता है, लेकिन यहाँ सामान्य ज्ञान अथवा अभ्यास नहीं लिखा। यहाँ शब्द है गहन। गहन मतलब ग्रहण, और ग्रहण मतलब उसका आनंद, उसका संवेदन। ग्रहण में समझ गए क्या लेना? ग्रहण में चर्चा नहीं लेना, ग्रहण में वार्ता नहीं लेना, ग्रहण में पढ़ना पढ़ाना नहीं लेना। ग्रहण मतलब उसका आनंद, उसका डूबना, अनुभव, और वो किसी अनुमान के द्वारा संभव नहीं है। इसलिए आचार्य ने लिखा वह अलिंग ग्रहण, वह किसी अनुमान का विषय नहीं है, किसी लिंग आदि के द्वारा उसको ग्रहण नहीं कर सकते। जब भी उसे ग्रहण करेंगे तो प्रत्यक्ष स्वसंवेदन द्वारा ग्रहण करें।
ये अनुमान तो ठीक है समझ में आता है लेकिन जो गुण है आत्मा के जैसे ज्ञान गुण हुआ तो उसे तो साधन साध्य पर घटित कर सकते हैं कि भाई जैसे आत्मा को कैसे पकड़े तो ज्ञान ज्ञान जैसे कहते हैं कि संपूर्ण तो उसे साधन साध्य नहीं बता सकते कि वहाँ पे तो ये चीज़ घटित हो ही सकती है।
नहीं, आप समझे नहीं। आप ज्ञान गुण भी तो देखा कहाँ है आपने? आप किससे पहचान कराओगे आत्मा की?
अनुमान से ही तो कराओगे। तो अनुमान से आप ये जो जान लेंगे कि हाँ आत्मा नाम की कोई चीज़ है, हाँ ये ज्ञान होता है तो आत्मा नाम की कोई चीज़ है। लेकिन जो आत्मा का अभेद आनंद होगा उसमें ये पहचान आदि के विकल्प थोड़ी होंगे, है ना?
हाँ वहाँ नहीं।
तो उसी की तो बात है कि वह ऐस आत्मा का ग्रहण अनुमान से संभव नहीं है। किसी चिन्ह आदि से उसका अनुमान कर लें ऐसा संभव नहीं है। वो तो प्रत्यक्ष स्वानुभव की दशा में ही उसका ग्रहण होता है, वहाँ अनुमान नहीं चलेगा। देखो एक होता है, ये Gatha है बहुत अच्छी, नए चक्र में उद्धृत है, परम भाव प्रकाशक नए चक्र में, कि एक होता है अन्वेषण काल और एक होता है आराधना काल। कौन कौन से? एक अन्वेषण काल और एक होता है आराधना काल। अन्वेषण काल मतलब अभ्यास का काल और आराधना काल मतलब स्वरूप अनुभव की दशा। अब अन्वेषण काल में तो सब उपयोगी है। अन्वेषण काल में तो निश्चय, व्यवहार, द्रव्यार्थिक, पर्यायार्थिक जो अभी कह रहे थे वो वो सब अन्वेषण काल है। और आराधना काल मतलब स्वानुभव की दशा। तो वहाँ उसका वर्णन है कि वह आत्मा अनुमान से जानने में नहीं आता, है ना। अनुमान से हम उसका अभ्यास आदि के अन्वेषण काल में तो करते हैं, लेकिन आराधना काल में तो वह प्रत्यक्ष ही ज्ञान का विषय है। वहाँ प्रत्यक्ष ज्ञान का विषय मतलब आत्मा आनंद उसका प्रत्यक्ष है। आत्मा के असंख्यात गुण तो बारहवें गुण स्थान तक भी परोक्ष ही है, वहाँ भी वह आगम से जानता है, लेकिन यहाँ काय की बात है? हाँ, आनंद, प्रत्यक्ष आनंद की बात है, जिसके लिए आचार्य ने प्रतिज्ञा की थी कि मैं तुम्हें आत्मा दिखाऊँगा और तुम स्वानुभव से प्रत्यक्ष करना। ठीक है, इसलिए मैं कह दूँ आप कोई भी Gatha उस प्रतिज्ञा को भूलकर उसका अर्थ सही ग्रहण कर ही नहीं सकते। कौन सी प्रतिज्ञा? हाँ, वो प्रतिज्ञा तो बिल्कुल ऐसे माथे पे लिख लो, उसके बिना हम कोई Gatha का अर्थ नहीं कर सकते, है ना। ठीक है, इस तरह से ही है। अब देखो, यदि लक्षण दो प्रकार के होते हैं, एक साधारण लक्षण और एक असाधारण लक्षण। कौन कौन से? साधारण लक्षण और असाधारण लक्षण। अब इसमें साधारण लक्षण तो वो होते हैं जो सब में पाए जाते हैं, जैसे हम अरूपी हैं, ये असाधारण लक्षण नहीं है, एक साधारण लक्षण है। क्यों? क्योंकि दूसरे द्रव्य भी अरूपी है, है ना। तो ऐसे इसमें कुछ लक्षण साधारण है और कुछ असाधारण है। जैसे कहा जाए अरस, अब ये साधारण लक्षण है कि असाधारण लक्षण है? ये साधारण लक्षण नकारात्मक है ना। क्यों? क्योंकि अरस तो धर्म द्रव्य भी है, अरस तो आकाश द्रव्य भी है, अरस तो काल द्रव्य भी है, है ना। अरूपम, साधारण लक्षण है। क्यों? क्योंकि धर्म द्रव्य भी है, अधर्म द्रव्य भी है। तो हकीकत में असाधारण लक्षण कौन सा है? चेतना गुण। ये असाधारण लक्षण, क्योंकि ये किसी दूसरे द्रव्य में नहीं पाया जाता, है ना। न्याय में जाओ तो बहुत है, दो प्रकार के लक्षण बताए, एक आत्मभूत लक्षण और एक अनात्मभूत लक्षण। आत्मभूत लक्षण जो वस्तु स्वरूप में घुसकर हो, अनात्मभूत लक्षण मतलब जो अलग अलग हो जाए। जैसे कहा डंडे वाला देवदत्त, है ना। तो अब डंडे लिए जो व्यक्ति उसको पहचान, जैसे आप मान लीजिए मुझे कुछ प्रश्न पूछना, अब आप लोग में से कोई एक चश्मा लगाए है तो हमने कहा वो चश्मे वाले बताएंगे, तो चश्मा लक्षण बन गया ना, पहचान। तो वो कैसा पहचान है? अनात्मभूत, मतलब ऐसा नहीं है कि वो अनंत काल तक चश्मा लगा ही रहेगा, लेकिन अब उस क्षण पहचान बन गया, है ना। तो कहने का आशय यह है, एक ऐसी पहचान जो उस आत्मा की असाधारण पहचान हो, जो और किसी द्रव्य पे लागू नहीं होती हो, वो पहचान कौन सी है? चेतना गुण। कौन सी है? चेतना गुण। बाकी तो कैसी है? बाकी तो निषेध परक है। निषेध परक मतलब है अरसम, अरूपम, अगंधम। अब ऐसी नास्तियां तो आप कितनी बना लो, जितने पुद्गल के गुण हैं, पुद्गल के अनंत गुण हैं, तो अनंत नास्तियां बन जाएंगी, बन जाएंगी कि नहीं, है ना। तो साधारण और असाधारण, और असाधारण लक्षण तो क्या है? चेतना। फिर जरूरत क्या है ये कहने की कि ये अरस अरूप? अरे सीधी सी बात है, क्या करें, ये पर्याय मूर्ता में जीव जहां जहां अटका है, इसकी सांसें जहां जहां अटकी हैं, जहां जहां इसके प्राण अटके हैं, आचार्य उस तरफ चोट करते हैं। समझ में आया ना? किसमें अटकी है? किसमें अटकी है? रूप में अटकी है, रंग में अटकी है, संस्थान में अटकी है, स्वास्थ्य में अटकी है, है ना। अब किसी का ऐसी में ही अटका है कि वो पता चले पूरी जिंदगी वो फेयर एंड लवली पोतने में निकाल दी, <laughs> तो है ना। तो अब आचार्य उसका निषेध करते हैं कि ये आत्मा में रूप नहीं है, आत्मा में वर्ण नहीं है, पूरी जिंदगी शरीर की संभाल में निकाल दी, डोले बनाने में निकाल दी, समझ में आया ना। तो आचार्य को जहां जहां जीव अटका है, जहां जहां जीव अटका है, है ना। अब आप देखो, आपकी मान लीजिए कोई फोटो है, फोटो, और कोई उस फोटो को फाड़ देवे तो आपको कैसा लगेगा? अच्छा तो नहीं लगेगा ना, बुरा लगेगा। और फाड़ दे, और फाड़ भी ऐसी नहीं, टुकड़े टुकड़े कर देवे, और इतना ही नहीं, ऐसे जमीन में डाल के पैरों से कुचले, तो आपको कैसा लगेगा? तो कहते देखो, भले ही चेतना वाला है, लेकिन प्राण तो कहां अटके हैं?
रूप रंग में अटके ना प्राण तो, संस्थान में अटके ना प्राण तो। मोटा आदमी दुबला होने की कोशिश करता है, करता कि नहीं कि वजन घटाना है जी, वजन घटाना है, और फिर कपाल भाती और फिर कौन सा मंडू का आसन <laughs> तो क्या, और दुबला आदमी मोटा होने की कोशिश करता है, वो दूध खेला खाएगा, बादाम और वो छुआरे खाएगा, और वो वहां खैर नगर में जाओ तो कई सारी दुकानें लाइन से हैं, काय की, सप्लीमेंट्री की। ये जिम में जाते ना तो वो जिम में जाएंगे और वो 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 डब्बे के डब्बे पता नहीं काय की दवाई खाएंगे, वो फूल जाते। तो जहां जहां जिस जिस रूप में जीव अटका है तो उसके निषेध परक आचार्य जीव की पहचान बताते हैं कि आत्मा कैसा है, रूप रहित है, रंग रहित है, शब्द रहित है, स्पर्शन रहित है, है ना। और कैसा है, कहते संस्थान वाला नहीं है। यानी सीधी सी बात कहें, यदि इसको निषेधवाचक जो शब्द लगा उसको सीधे सरल भाषा में कहें, देखो ये तो मैंने बताया था आपको दो तरह के शब्द होते हैं। एक होते हैं सामान्यवाचक शब्द, जातिवाचक शब्द। जाति मतलब कास्ट, हिंदू मुस्लिम जैन नहीं, जाति मतलब बहुत सारी चीजों को कलेक्टिव वर्ड जिसे हम कह सकते हैं, इकट्ठा करने वाले वर्ड। और दूसरे होते हैं विशेष व्यापार के सूचक, पर्टिकुलर किसी एक परिस्थिति को लिए हुए, है ना। तो आचार्य तो कलेक्टिव वर्ड का प्रयोग करते हैं, मतलब बहुत सारी स्थितियां एक में शामिल हो जाए तो ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। जैसे आपसे पूछे और आपका दिन कैसा रहा, तो घर में पूछा और यार आज तो परेशान हो गए। तो परेशान तो सुबह से लेकर शाम तक बहुत सारी चीजों का एक समूह है, है ना, ग्रुप है, एक कलेक्टिव वर्ड है, तो वो सिर पे जू नहीं रहेगा। ऐसे तो आप किसी से परेशान हुए कोई ये भी नहीं पूछेगा क्यों क्या बात हो गई, किसी के सिर पे नहीं जू रहेगा। आप पचास तरह से परेशान हुए, उनचास छोड़ दो, कोई एक परेशानी आप विशेष तौर पे बताओ। बस जी क्या करें, स्कूटर से जा ही रहे थे, बस यहाँ सोफीपुर के आगे की बात है जहां वो जंगल सा आता है, बस जी वहां स्कूटर बंद हो गया, देखा पेट्रोल लीक हो रहा था, अब वो चल रहा था, फिर क्या था भयंकर गर्मी थी, क्या करता, पसीने आ रहे थे, और पेट्रोल पंप तीन किलोमीटर दूर था, फिर मैं लुढ़का के ले गया, बीच में तो मुझे चक्कर सा आने लगा, अब सिर पे जू रहेगा <laughs> अब रहेगा कि नहीं? अब आप पूरे बहुत परेशान हुए जी, आप सिर पे नहीं है, तो बताओ आप क्या हुआ। <laughs> उनमें से जितनी परेशानी हुई उसमें कोई एक चीज निकाल के बताओ तो सिर पे जू रहता है।
कुछ समझ में आ रही बात? तो ऐसी कलेक्टिव वर्ड है, आत्मा अरस है, अरूप है, लेकिन इसमें माने ब्याज से क्या क्या छुपा हुआ है। यानी हमारी जो सुबह से लेकर शाम तक की प्रवृत्ति होती है शरीर आश्रित, चाहे शरीर को स्वस्थ रखने वाली संबंधी हो, चाहे गोरा काला मोटा पतला, चाहे उसकी चिंता दर्द हो फर्द हो, ये सब उसमें शामिल है। काय में? अनिर्दिष्ट संस्थान, अरस है, अरूप है, अगंध है, अव्यक्त है, है ना, ये सब उसमें शामिल है। क्योंकि व्यक्ति पर्याय मूर्ता के नाम पे सबसे ज्यादा किससे चिपटा है? शरीर से ही तो चिपटा है। समझ में आया ना? इससे ज्यादा तो नहीं चिपटा ना किसी से, क्योंकि बाकी के साथ तो कैसा संबंध है, एक क्षेत्रावगाह संबंध नहीं है, लेकिन शरीर के साथ तो व्यक्ति का एक क्षेत्रावगाह संबंध है ना। बाकी की चीजें तो ऐसी है कि कोई जन्म से होती है, बीच में चली जाती है, बीच में होती है, बीच में ही खत्म हो जाती है, बीच में हो अंत तक चलती है। लेकिन शरीर एक ऐसा है जो जन्म के पहले क्षण से लेके जन्म के अंतिम क्षण तक रहता है, है ना। स्वास्थ्य अच्छा हो बुरा हो, ये कम ज्यादा होता रहता है। जन्म के समय आप अमीर थे फिर गरीब हो जाएं, गरीब थे फिर अमीर हो जाएं, फिर गरीब हो जाएं, इसमें बहुत बदलाव रहता है, है ना। जन्म के समय आप स्वस्थ थे अस्वस्थ हो जाएं, अस्वस्थ थे स्वस्थ हो जाएं। जन्म के समय आपके माता पिता थे, मृत्यु के समय तक कोई ना रहे, है ना। जन्म के समय आप मतलब जिस नगर में थे, बीच में कई नगर बदल दें, तो ये जो बाहर की चीजें हैं ये तो बदलती रहती हैं, लेकिन एक ऐसा है शरीर, ये जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत बदलता नहीं है, ये रहता है। इसलिए जीव की सबसे ज्यादा एकत्व ममत्व तो इसी की रहती है। किसकी? शरीर की, है ना। और यही कारण तो है वो जो वहां लिख दिया था, उस बात में दम थी, उसमें लिखा है बारह भावना में, जहां देह अपनी नहीं तहां ना अपना कोई, कि जब ये जन्म से लेके मृत्यु पर्यंत तक एक साथ रहने वाला, बिल्कुल हर दम हर क्षण जहां जीव जाएगा वहां ये जाएगा, है ना। तो जब ये आत्मा का नहीं हुआ तो शरीर से संबंधित और जो बाहर की चीजें हैं वह आत्मा के कैसे हो। अमित उसमें भी है सामायिक पाठ में, तन से जिसका एक नहीं हो सुततीय मित्रों से कैसे, चर्म दूर होने पर तन से रोम समूह रहे कैसे। कैसी मिसाल दी, काय की मिसाल दी कि जैसे चर्म, चर्म मतलब जानते कि नहीं, चमड़ी। तो अब जैसे चमड़ी अलग हो जाए तो ये रोम समूह होते हैं ना, रोम समूह, ये जो जिससे बाल निकलते हैं ना, वो जगह वो रोम कहलाते हैं। तो जब ये निकल जाएगी तो रोम कहाँ रहेंगे?
इसी से तो बड़ा रोम रोम से निकले प्रभुवर नाम तुम्हारा। रोम रोम से निकले मतलब यहाँ यहाँ से ऐसे निकल रहा है, यानी सर्वांग से, है ना, ऐसे। तो ऐसे ही कहते हैं जब शरीर ही आत्मा का नहीं है तो उससे संबंध रखने वाली बाह्य चीजें कैसे होंगी। तो आचार्य के टेक्निकल शब्द हैं, हकीकत में हमारी जो शरीर के प्रति एकत्व बुद्धि है, क्योंकि देखो ना सारे जो नास्ति परक विशेषण लगाए वो काय पे लगाए, शरीर पे, शरीर आश्रित ही तो लगाए, रूप से रहित, रंग से रहित, गंध से रहित, स्पर्श से रहित, संस्थान से रहित। तो सारे सारी चोट आचार्य किस पे कर रहे हैं? शरीर पे कर रहे हैं। किस पे कर रहे हैं? इस शरीर पे सारी सबसे ज्यादा चोट की जा रही है आचार्य के द्वारा, क्योंकि जीव की गाड़ी कहाँ अटकी है? शरीर पे ही अटकी है ना। आचार्य पूज्यपाद ने वो ऐसी थोड़ी लिख दिया इष्टोपदेश में दोहा, पचासवां दोहा जिसका अनुवाद है, जीव जुदा पुद्गल जुदा यही तत्व को सार, बाकी जो कछु है सो याही को विस्तार। कि सारे जिनागम का सार क्या है? कि मैं अलग हूं और ये पुद्गल अलग है, बस इतना जिनागम का सार है। और पुद्गल में भी सबसे ज्यादा बुद्धि किसमें अटकी है? शरीर में। समझ में आया ना? कोई मुसीबत आएगी दुनिया की, है ना, तो सबसे पहले आप किसको छोड़ेंगे? किसको छोड़ेंगे? जिनसे बहुत कम संबंध है उनको त्यागेंगे। और बड़ी मुसीबत आएगी तो किसको छोड़ देंगे? दोस्त यारों मित्रों को छोड़ देंगे। और मुसीबत आएगी तो किसको छोड़ देंगे? माता पिता को छोड़ देंगे। और मुसीबत आएगी तो किसको छोड़ देंगे? है ना, <laughs> पति या पत्नी जो भी हो छोड़। यानी इसने नजदीक आओ, लेकिन अंत में कौन रह जाएगा? शरीर रह जाएगा। ये नजदीक है और इसके एक प्रति एकत्व ममत्व तो छूट गया, इसका मतलब फिर अब कुछ नहीं बचा छोड़ने लायक। इसलिए आचार्य सबसे ज्यादा किस पे चोट करते हैं? इसी पे चोट करते हैं। आसमान जाति पर्याय ऐसे बोलते, आसमान जात आचार्य प्रवचन सार में जहां पर्याय मूढ़ता की बात है तो वहां पर्याय मूढ़ता में यही लिया आचार्य ने कि पर्याय मूढ़ता मिथ्या दृष्टि यानी क्या, कि मैं मनुष्य तिर्यंच देव नार की हूं, बस इसका नाम मिथ्या दृष्टि है। छेड़ाला में लिखा मैं सुखी दुखी में रंग के राव, ये सब काय के आश्रित हैं, शरीर के आश्रित ही थे। शरीर स्वस्थ तो मैं स्वस्थ, शरीर बीमार तो मैं दुखी, है ना। तो इसलिए आचार्य की Gatha में एक एक शब्द पे देखें आप, जितने निषेध परक शब्द हैं उन सब पे काय पे चोट की है? शरीर पे चोट की है, क्योंकि जीभ की है ना कहाँ अटकी है सुई? शरीर पे अटकी है, है ना। ठीक है, Gatha पढ़ो एक बार, फिर हिंदी पढ़ेंगे। अरस मरूबम गंधम अब्बतम चेदणेन गुणमसद्दम जाण अलिंग गहणम जीवम निदिष्ट संठाणम। हिंदी पढ़ो, हिंदी। चैतन्य गुणमय आत्मा अव्यक्त अरस अरूप है। फिर से मज़ा नहीं आया। चैतन्य गुणमय आत्मा अव्यक्त अरस अरूप है। जानो अलिंग ग्रहण इसे, यह अनिर्दिष्ट अशब्द है।
भैया इसमें जो अनिर्दिष्ट संस्थान वाली बात है अभी आकार से रहित है तो ये सिद्धों पर कैसे लागू हुआ?
सिद्धों का आकार अंतिम चरम चरम शरीर के आकार का है ना तो उसमें भी वो सिद्धों पे लागू करो मत आप इसे।
जैसे आपने अभी दो काल बताए ना।
इसलिए इसलिए मत लागू करो, क्योंकि ये आत्मा के स्वा अब सिद्ध भगवान जब साधक अवस्था में थे तो उन्होंने कौन से आकार का ध्यान किया? कौन से आकार का ध्यान किया?
मनुष्य गति में
है ना? तो मनुष्य गति में थे तो मनुष्य आकार का ध्यान नहीं किया। मैं असंख्यात प्रदेशी एक द्रव्य हूँ, ऐसे अप्रदेशी का ध्यान किया, है ना? तो आचार्य यहाँ आत्मा स्वानुभव कराना है उन्हें, और स्वानुभव में आप आकार का ध्यान रखेंगे तो स्वानुभव नहीं होगा, क्योंकि आकार के नाम पे आपके दिमाग में कोई ना कोई पुद्गल का ही चित्र बनेगा। काय का चित्र बनेगा? पुद्गल का चित्र, ठीक है ना? और वो सिद्धों का जो आकार का है, व्यंजना व्यंजना पर्याय, व्यंजन पर्याय उसे कहते हैं कि आत्मा के व्यंजन पर्याय। अंतिम जब अरहंत शरीर होता है और अरहंत स्वाभाविक है, मनुष्य गति के जीव होते हैं, तो मनुष्य गति के जब वो अरहंत अवस्था में थे तो वह आत्मा की अशुद्ध अवस्था थी, संयोग वही अवस्था। तो उसमें आत्मा की अशुद्ध अवस्था मतलब आकार की दृष्टि से, तो वहाँ से जब छूटा आत्मा तो वो आकार भी नहीं रह जाता हकीकत में, उससे थोड़ा कम रह जाता है। अब इसलिए लिखा है उसमें किंचित न्यून आकार, समझ? लेकिन वो जो आकार है वो कोई ध्यान का ध्येय, दृष्टि का विषय है ना, ऐसा कुछ नहीं है वो आकार। वो तो एक कुदरती व्यवस्था है कि अंतिम जिस शरीर में था बस उस आकार में था, अब वो शरीर निकल गया उसमें से, ठीक है, तो उससे और थोड़ा छोटा हो जाता है आत्मा का आकार, थोड़ा उससे छोटा, इसलिए किंचित न्यून मतलब न्यून यानी छोटा, थोड़ा कम, क्योंकि पहले वो शरीर के आकार में था तो थोड़ा उसमें घनत्व कम था। घनत्व कम मतलब अब जैसे ये नाक के बीच में है, अब ये जगह है, ठीक है ना, अब यहाँ आत्मा के प्रदेश नहीं है, मुंह है, अब देखो ये होठों में तो आत्मा के प्रदेश है, लेकिन अंदर खाली जगह है, यहाँ आत्मा के प्रदेश नहीं है। कान है तो एक लिमिट तक आत्मा के प्रदेश नहीं है, लेकिन ये बाहर इस टिम टाम जो है इसका, ये इसमें है। तो आत्मा को जब मोक्ष होता है तो ये बीच का गैप भी भर जाता है, तो थोड़ा सा वो छोटा हो जाता है आकार। लेकिन वह वो जो आत्मा है ना, वो कोई ध्यान का ध्येय, दृष्टि का विषय, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि वो जो शुद्ध आकार हुआ ना, वो अप्रगट हुआ है। साधना दशा में तो उसका अशुद्ध आकार ही था, क्योंकि जिस आखिर मनुष्य पर्याय में रह के साधना की तो वह मनुष्य का आकार था। इसलिए निश्चय से आत्मा किसी आकार वाला नहीं है। अनिर्दिष्ट संस्थान, यानी इस संस्थान से हम उसे नहीं जान सकते। किस संस्थान से? अब जो सिद्धों का आकार है वो कोई संस्थान का आकार थोड़ी है, लेकिन सिद्धों का जो आकार है वो कोई संस्थान से निर्दिष्ट नहीं है कि सिद्धों का आकार कैसा है, समचतुर संस्थान वाला है कि हुंडक संस्थान वाला है, संस्थान से उसकी पहचान नहीं है, ठीक है ना। तो ये उसमें जान लेना। चलो समय हो गया है, तो कल ये Gatha याद कर लेंगे आप। हम्म
ये आज छोड़ देना ये आज छोड़ देना।
है बोलो।
से।